बॉलिवुट कैफे आज एक्स्प्लेइन कर रहा है एक पॉलिश मूवी इस मूवी में मदर और डॉटर दोनों एक ही लड़के से अट्रेक्टेड होती हैं यह फिल्म पॉलेंड फिल्म फेस्टिवल की 2017 की एवार्ड विडिंग मूवी है जो कि 2017 में रिलीज हुई थी इस मूवी में मॉम इवा और डॉटर जुलका एक शॉपिंग मॉल में शॉपिंग कर रही है आज जुलका का 18 बर्थडे है इसलिए वो बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए कुछ सामान खरीदने के लिए दोनों यहाँ पे आई हुई है जुलका ने भी अपने कुछ खास इसको बुलाया है तभी जुलका स्टोर के बाहर देखती है तो वो देखके खुस हो जाती है क्योंकि उसका बॉइफ्रेंड एड्रियन बाहर ख़ड़ा होता है एड्रियन जुलका को बाहर बुलाता है एड्रियन को जब जुलका की मॉम देखती है तो उसके चेहरे की खुसी अचानक से गायब हो जाती है जुलका की मॉम जुलका को पूचती है कि यह यहाँ पे क्या कर रहा है वो कहती हैं कि तुमने कहा था कि तुमने इस लड़के से मिलना बंद कर दिया है लेकिन जुलका अपनी मॉम की बात को इग्नॉर करते हुए बाहर चली जाती है जुलका की मॉम देखती हैं कि जुलका अपने बॉइफरेंड से मिलके काफी खुस है एड्रियन जुलका का काफी टाइम से boyfriend था जुलका एड्रियन से काफी जाधा प्यार करती थी लेकिन जुलका की मौम इवा को इन दोनों का relation बिलकुल भी पसंद नहीं था सौपिंग करके जुलका की मौम बाहर आती है जुलका कहती है कि मुझे बड़ी खुसी है कि बहुत सारे लोग आएंगे और हम सब मिलके खुब सेलिवरेट करेंगे तभी एड्रियन कहता है कि मैं कीज अपने साथ ले आया हूँ अब मेरे फादर घर में कैसे एंटर करेंगे तो जुलका थोड़ी डिसपन्ट होती है और वो कहती है कि अब क्या तो एड्रियन कहता है कि देखते हैं जुलका को किस करते हुए देख के जुलका की मौम कहती है कि इधर आओ और यह सामान सही से रख दो किलियरली यहां पे लगता है कि एड्रियन को जुलका की मौम बिलकुल भी पसंद नहीं करती हैं लेकिन सच्चाई यह है कि जुलका की मौम खुद भी एड्रियन की तरफ काफी अट्रेक्टेट थी और एड्रियन तो खेर जुलका की मॉम को अजीब नजरों से देखा ही करता था इन दोनों के बीच में अनकही रोमांटिक टेंसन साफ दिखाई पड़ती थी जुलका की मॉम काड ड्राइव करके लेक हाउस पर जुलका का बड़्डे सेलिबरेट करने के लिए आ जाती है और डिक्की से सामान निकाल के जुलका को देती है और उसको कहती है कि उपर जाके सारी विंडोज खोल देना जाते समय जुलका एड्रियन को कहती है कि आजओ तुम भी आजओ मैं तुम्हें अपना घर दिखा देती हूँ लेकिन एड्रियन कहता है कि तुम चलो मैं भी कुछ सामान लेके आता हूँ लेकिन जुलका की मॉम एड्रियन से बिना बात के ही सामान लेके घर की तरफ जाने लगती हैं एड्रियन खुद डिक्की से कुछ सामान उठाता है और जुलका की मॉम के पीछे पीछे जाता है तो जुलका की मॉम कहती हैं कि तुमारी बस एक घंटे में निकलने वाली हैं तुम यहाँ से चले जाना एड्रियन को पता था कि जुलका की मॉम का बिहेविर उसके लिए कुछ जादा सही नहीं रहता है इसलिए वो without any reaction घर के अंदर चला जाता है एड्रियन घर के अंदर आता है और जुलका की मॉम से बात करना चाता है लेकिन वो जुलका की मॉम से काफी डरता है क्योंकि उसको पता है कि वो कुछ भी कहेगा उसकी मॉम का आंसर नो ही होने वाला है तो भी वो हिम्मत करके कहता है कि जुलका ने मुझे invite किया था अब अगर मैं यहां से चला जाऊंगा तो जुलका को अच्छा ने लगेगा और उसका birthday spoil हो जाएगा क्या आप ऐसा चाहती है क्या मैम कि उसका birthday spoil हो जाए लेकिन जुलका की मॉम बिना कुछ जवाब दिये ही सामान उठक के वहां से store room की तरफ चली जाती है जुलका की मॉम का कोई जवाब नहीं पाकर एड्रियन फिलाल के लिए यहीं पे रुक जाता है तो थोड़ी देर बाद में जुलका उसकी मॉम को कहती है कि हम लैक में स्विम करने के लिए जा रहे हैं तो जुलका की मॉम एड्रियन की तरफ देखते हुए जुलका को कहती हैं की हमें अभी केक बनाना चाहिए लेकिन जुलका कहती हैं की अभी तो 12 ही तो बजे हैं हमारे पास बहुत सारा टाइम पड़ा है और वो स्विम करने के लिए अपने बॉइफरेंट के पास चली जाती है इस जवाब को सुनके जुलका की मॉम थोड़ी डिसपॉइंट हो जाती है जुलका की मॉम अभी घर की सफाई में लग जाती है लेकिन उसका ध्यान अभी भी एड्रियन में ही अटका हुआ होता है वो काम में बिल्कुल भी कॉंसेंट्रेट नहीं कर पा रही है पता नहीं क्या ऐसी चीज है जो बार बार उसको एड्रियन की तरफ खीचे जा रही है जुलका की मॉम जब खुद को नहीं रोग पाई तो वो घर से बाहर आके देखने लग जाती है कि उसकी बेटी जुलका और एड्रियन क्या कर रहे हैं वो देखती है कि दूर लेक में एड्रियन और उसकी बेटी जुलका दोनों मिलके काफी इंजॉय कर रहे हैं अब जुलका की मॉम जुलका के बर्थडे के डेकोरेशन में लग जाती है और अपने लेक हाउस को लेटन से सजाती है जुलका की मॉम घर को बर्थडे पार्टी के लिए तयार करती हैं लेकिन उसके चेहरे पे अब वो खुसी नहीं है जो सुबह एड्रियन के आने के पहले थी जो खुसी उसके चेहरे पे सौपिंग मॉल में थी अब वो खुसी पता नि कहां गायब हो गई है जब जुलका की मॉम को रेलाईज हो जाता है तो बो पूछती है कि तुम यहां पर क्या कर रहे हु जुलका की मॉम डर के मारे एड्रियन की तरफ देखती हैं ख़पी हैं उसके पास आने की कोसिस करता है जुलका की मौम भी यहां से इल नहीं रही थी एड्रियन बिल्कुल करीब आके बोलता है कि प्लीज मैम मुझे रहने दीजे, प्लीज मुझे जुलका के बर्थडे में सामिल होने दीजे, जुलका की मॉम थोड़ा सोचते हुए बोलती है कि संस्क्रिम तो बात्रूम में रखी है, मैं लेकर आती हूँ और वो एड्रियन से दूर हट जाती है बात्रूम में जाते हुए जुलका की मॉम एड्रियन को कहती है कि अगली बस एक घंटे के अंदर आने वाली है तुम अपने घर चले जाना फिर जुलका की मॉम बात्रूम में चली जाती है और गहरी सांस लेती है उसको नहीं पता कि वो क्या कर रही है वो पीचे से जुलका की मॉम उसको देखती हैं और थोड़ी देर बाने घर के अंदर चली जाती है साम का समय हू चुका होता है ऐड्रियन और जुलका दोनों स्विम करके वापस घर पर आ जाते हैं तो जुलका मॉम के ड्कोरेशन को देखती है और वह कहती है कि मॉम ने उने साथ ले आए हो इसलिए कीज देने के लिए तुम्हें वापस बुलाया है तो जुलका उसकी मॉम को पूछती है कि एड्रियन के डैड ने एड्रियन को कॉल क्यों नहीं किया तुम्हें क्यों कॉल कर दिया तो जुलका की मॉम कहती है कि तुम दोनों स्विम कर रहे थे औ मुझे पता है कि मेरे फादर ने आपको call नहीं किया है आप मुझे एक चांस क्यों नहीं देती है तो जुलका की मॉम एड्रियन को कहती है कि तुम चाहो तो मैं तुमारे डैड को call कर सकती हूं और बता सकती हूं कि तुम मेरी डाटर के साथ क्या कर रहे हो तो Adrian confidently बोलता है कि मैं मैं आपकी डॉटर से प्यार करता हूँ I'm in love ये बात सुनके जुलका की मॉम बहुत हस्ती है जैसे कि Adrian बिल्कुल ही जूट बोल रहा है वो कहती है कि तुम कितने बेसर्म लड़के हो तुमें पता है न क्योंकि जुलका की मॉम को पता था कि वो जुलका का बॉइफ्रेंट होने के साथ साथ वो उसके साथ भी काफी फलर्ट करता है तब ही जुलका आती है और कहती है कि Keys मिल गई है ले जाओ तो Adrian कहता है कि आता हूँ एक मिनट और जाते समय वो जुलका की मॉम को कहता है कि ये मेरे बस में नहीं है मैं जुलका से सच में प्यार करता हूँ जुलका की मॉम और Adrian के बीच में एक अनकही रोमान्टिक टैंक्शन अब जादा बढ़ रही थी ये दोनों एक दूसरे के करीब तो आना चाते थे लेकिन जुलका की मॉम का moral inhibition इन दोनों को करीब आने से रोक रहा था अब Adrian कीज लेके अपने घर की तरफ जाने वाला होता है तो किचन की विंडो से जुलका की मॉम देखती है कि जुलका और Adrian दोनों बाते कर रहे हैं और जुलका Adrian को पूछ रही हैं कि वापस आओगे ना तो एड्रियन कहता है कि शूर मैं जरूर आउंगा और वो दोनों एक दूसरे के साथ थोड़ा रोमांस करते हैं और फिर वहाँ से एड्रियन चला जाता हैं एड्रियन के जाने से जुलका की मॉम जैसे थोड़ी रिलेक्स हो गई और उसने गहरी सांस ली जुलका अंदर आके अपनी मॉम से पूछती है कि मॉम आप एड्रियन से इतनी नफरत क्यों करती हो तो एड्रियन की मॉम पूछती है कि क्या तो जुलका अपना कुशन रिपीट करती है कि आप एड्रियन से इतनी नफरत क्यों करती हो जुलका की मॉम को समझनी आया कि इस ब कि मेरी मॉम कुछ दिनों पहले नेकड स्विमिंग के लिए गई थी जिसकी वज़े से हमारे नेबर्स ने कंप्लेन कर दी थी और हमारे गाओं के एडिनिस्ट्रेशन ने मेरी मॉम को इस बात के लिए वॉन किया था कि वो आगे से लेक में नेकड स्विमिंग करने के लिए न तो उसकी मॉम काम को वहीं पे छोड़ते हुए वो कहती है कि मिल्क तो हम खरीद के लाए थे तो जुलका कहती है कि यहाँ पर तो नहीं है तो जुलका की मॉम मिल्क को ढूंडने के लिए स्टोर रूम की तरफ जाती है वो देखती है कि वहाँ पे बहुत सारे मिल्क की बोतल् स्वापिंग मॉल से खरीद के लाए थे लेकिन जुलका की मॉम जुलका को कहती हैं कि मिल्क तो है नहीं मुझे वापस जाकर लाना पड़ेगा और वो शौवर लेने के लिए बातरूम में चली जाती हैं जुलका बिना किसी सक के क्रीम प्रिपेर करने में लग जाती हैं अब उसको अंदर बैठने के लिए कहती हैं एड्रियन चुपचाप कार में बैठ जाता हैं और जुलका की मॉम कार चलाती रहती हैं ये दोनों एक दूसरे से कुछ भी बात नहीं कर रहे थे काफी देर तक जुलका की मॉम कार चलाती रहती हैं और इन दोनों के बीच में एक आक्वड टाइप का साइलेंस रहता हैं थोड़ी देर बाद में जुलका की मॉम एक सुनसान सी जगध देखके अपनी कार को रोक देती हैं लेकिन अभी भी ये दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे थे जुलका की मॉम उदास मन से एड्रियन की तरफ देखती हैं तो एड्रियन अपने दोनों हातों से जुलका के मॉम के चेहरे को सेलाता हैं जुलका की मॉम एड्रियन के फिजिकल अट्रेक्शन से अभार चुकी थी और अपने आपको उसने एड्रियन के हवाले कर दिया और अब ये दोनों मिलके कार में इंटिमेट होते हैं इंटिमेट होने के बाद में Adrien टॉयलेट करने के लिए कार से बाहर चला जाता है तो जुलका की मॉम देखती है कि उसके फोन पर जुलका का कॉल आ रहा है लेकिन वो जुलका का call काट देती हैं अड्रेन जुलका की मौम के पास आता है और उसके चहरे पे अजीब सी खुसी होती है लेकिन जुलका की मौम इतनी खुस नहीं होती है क्योंकि वो अपनी desire के आगे मजबूर होके अड्रेन के साथ intimate होई थी बलकि वो दिमाग से नहीं चाती थी कि वो एड्रियन के क्लोज भी रहे इसलिए वो हमेशा उससे दूर रहने की कोशिस करती और उसको जब भी वो घर पे आता उसको घर से बाहर निकाल देती लेकिन बॉड़ी की Unmitigated Chemical Desire हमेशा Human Intelligence पे भारी पढ़ती हैं और यही बात जुलका की मॉम के साथ भी हुई जुलका की मॉम एड्रियन से सिगरेट बांगती हैं वो सिगरेट जलाके जुलका की मॉम को दे देता हैं और फिर से जुलका की मॉम के क्लोज आने की कोशिस करता है लेकिन जुलका की मॉम अब उसमें कुछ खास इंट्रेस्ट नहीं दिखा रही थी और वो कहती हैं कि चले जाओ यहां से प्लीज तुम चले जाओ यहां से एड्रियन कुछ देर सोचने के बाद में कार्ट से नीचे उतर जाता है और वो वहाँ से चला जाता है जुलका की मॉम अपनी सिगरेट खतम करती है गहरी सांस लेती है और फिर घर की तरफ निकल जाती एड्रियन अब चला गया है तो जुलका की मॉम सोचती है कि अब वो जाके अपनी डॉटर का बर्थडे सेलिब्रेट करेगी जुलका की मॉम जब लेक हाउस पे पहुंसती है तो वो देखती है कि घर का सारा डेकोरेशन बिखरा पड़ा है जो लेटरंस उसने लगाए थे अब वो नीचे उत्रे हुए हैं और कुस तो तूटे हुए भी है ये देखके जुलका की मॉम को बड़ा अजीब लगता है वो घर के अंदर जाती है तो देखती हैं कि जुलका बेसुद किचन के फ्लोर पर सोई हुई है जुलका अपनी मॉम से पूछती है कि आपने मेरे कॉल को आंसर क्यों नी किया तो जुलका की मॉम उससे जुट बोलती है कि मेरा फोन म्यूट मोड पे था जुलका की मॉम पूछती है कि तुमने केक कैसे बना दिया तो जुलका कहती है कि मुझे मिलक मिल गया था वो स्टोर रोम में रखा हुआ था ये सुनके जुलका की मौम थोड़ी घबरा जाती है और वो जुलका को पूछती हैं कि तुमने डेकड़ेशन क्यों हटा दिया, आज तो तुमारा बर्थडे है ना तो जुलका कहती है कि कोई party नहीं होगी यहाँ पर जुलका की मॉम को अंदरें अंदर काफी डर लग रहा था जुलका कहती है कि एड्रियन ने मुझे message किया है कि वो नहीं आएगा और अब वो जिन्दगी में कभी भी उससे नहीं मिलेगा जिसकी वज़े से जुलका को बहु जुलका की मॉम जुलका को गले लगा देती है लेकिन जुलका को नहीं पता कि उसकी मॉम नहीं एड्रियन को बार बार यहां से जाने के लिए कहां और आप वो खुद एड्रियन के साथ रोमांटिकली इन्वॉल्फ होके आई है जिसकी वज़े से सायद एड्रियन ने उसको मैसेज कर दिया कि अब वो उसमें इंट्रेस्टेड नहीं है और जुलका की मॉम जो अपनी डॉटर के 18 बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए इतनी एकसाइट थी आज उसी ने अप और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और थैंक यो फो वाचिंग